मखाने को सेहत का खाजाना माना जाता है मखाने की तासी ठंडी होती है लेकिन इसे सर्दी और गर्मी दोनों मोसम में खाया जाता है सुभए उटते ही खाली पेट खाए चंद मखाने हाट से लेकर किड्नी तक अनेक परिशानियों में आश्चर जनक फायदे करते है मखाना वजन में जितना हलका होता है इसके फायदे उतने ही वजनदार होते है वैसे तो इसकी गिंती ड्राइ फूर्ट्स के तोर पर होती है लेकिन आज कलिए लोगों का फैवरेट स्नेक्स भी बन चुका है जो में भी डालते है मखाने की तासीर ठंडी होती है लेकिन इसे सर्दी और गर्मी दोनों मोसम में खाया जाता है इसमें कॉलिस्ट्रोल, फैट और सोडियम की मात्रा कम होती है जबकि मैगनेशियम, कैल्शियम, कार्ब्स और अच्छे प्रोटीन प्रचूर मात्रा में पाए जाते है इसके अलावा मखाना गुलूटेन फ्री होता है आयुर्वेद विसशग्यों का मानना है कि यदि चार से पाँच मखाने रोजाना खाली पेट खाली जाएं तो शरीर को कहीं तरह के फाइदे मिलते हैं आईए दोस्तों जानते हैं मखाने के फाइदे के बारे में इसमें सबसे प्रत्थम आता है सुगर नियंतरन डाइबटीज के मरीजों के लिए मखाना बहुत अच्छा स्नैक माना जाता है यदि डाइबटीज के रोगी रोजाना खाली पेट चार से पाँच मखाने नियमित रूप से खाएं तो उनकी सुगर नियंतित होती है हार्ट के लिए माना जाता है कि अगर आपको हार्ट से सम्मंधित बिमारी है तो आपको मखाने का सेवन जरूर करना चाहिए मखाना दिल की सेहत को दुरुस्त करता है और बीपी को नियंत्रित करता है लेकिन अगर आपको हाई बीपी की समझ्चा है तो नमक डाल कर इसका सेवन ना करें प्रेगनेंट महिला और शिशु के लिए सेहत मन्द प्रेगनेंट महिला को मखाने के खीर बना कर खानी चाहिए इससे मा की सेहत बहतर होती है साथ ही शिशु को भी पोशन मिलता है हड्यों को मजबूती परदान करता है मखाने में परचूर मात्रा में कैल्शम होता है इसलिए ये हड्यों को मजबूत करने का काम करता है गठिया के मरीजों के लिए मखाना बहुत ही फायदे मन्द है किड़नी के रोगों में आजकल कम उम्र में ही किड़नी खराब होने की समस्या लोगों में देखने को मिलती है लेकिन अगर आप नियमित रूप से मखाने का सेवन करते हैं तो इस समस्या से बस सकते हैं मखाने खाने से किडिनी से विसैले तत्व बाहर निकल जाते हैं और किडिनी सुष्ट रहती है वजन कम करने में जिन लोगों को वजन कम करना हो उन्हें खाने के अलावा दिन में जब भी भूक लगे तो मखाने खाने चाहिए इससे पेट भरावा महसूस होता है और शरीर को पोसकत भी मिल जाते हैं इससे शरीर की एनरजी मेंटेन रहती है और आप ओवर इटिंग से भी बच जाते हैं